मैं भारत में जस्टिस विद इन ईयर लागू करना चाहता हूं। जस्टिस विद इन ईयर का मतलब प्रत्येक मुकदमे का फैसला एक साल में हो। डिस्ट्रिक्ट कोर्ट में भी मुकदमे का फैसला एक साल में हो, हाई कोर्ट में भी मुकदमे का फैसला एक साल में हो, सुप्रीम कोर्ट में भी मुकदमे का फैसला एक साल में हो। जस्टिस विद इन ईयर का मतलब चाहे वो जमीन का मुकदमा हो, सिविल मैटर हो, क्रिमिनल मैटर हो, सर्विस मैटर हो या कॉन्स्टिट्यूशनल मैटर हो, घूसखोरी, जमाखोरी, मिलावटखोरी का मामला हो, कोई भी मुकदमा फैसला एक साल में। जस्टिस विद इन ईयर से भारत में भ्रष्टाचार अपराध खत्म हो जाएगा। कानून कठोर होगा और मुकदमे का फैसला एक साल में होगा। कोई भी दबंग किसी जमीन की, किसी गरीब के जमीन पर कब्जा नहीं करेगा। कानून कठोर होगा, हंड्रेड परसेंट प्रॉपर्टी जब्त होगी, नागरिकता खत्म होगी, आजीवन कारावास फांसी होगी, तो घूसखोरी भी खत्म होगी, कमीशनखोरी भी खत्म होगी, दलाली भी खत्म होगी, सूदखोरी सूदखोरी भी खत्म हो जाएगी। जिस दिन हमने कानून बना दिया कि 100 परसेंट प्रॉपर्टी जब्त करेंगे, नागरिकता खत्म करेंगे, आजीवन कारावास और फांसी देंगे, मैं गारंटी के साथ कहता हूं नशा तस्करी खत्म हो जाएगी, मानव तस्करी खत्म हो जाएगी, जमाखोरी भी खत्म हो जाएगी, मिलावटखोरी भी खत्म हो जाएगी, कालाबाजारी भी खत्म हो जाएगी और मुनाफाखोरी भी खत्म हो जाएगी। जिस दिन हमने कानून बदल दिया, 100 परसेंट प्रॉपर्टी जब्त करेंगे, नागरिकता खत्म करेंगे, आजीवन कारावास फांसी देंगे और वो भी एक साल के अंदर देंगे, जस्टिस विद इन ईयर। याद रखिए, कालाधन का जो खेल चलता है वो भी खत्म होगा। हवालाबाजी, सट्टाबाजी, नक्काली, घटतौली, कबूतरबाजी, ये भी खत्म होगी। जिस दिन हमने जस्टिस विद इन ईयर लागू कर दिया, कानून को कठोर बना दिया, 100 परसेंट प्रॉपर्टी जब्त करेंगे, नागरिकता खत्म करेंगे, आजीवन कारावास फांसी देंगे और वो भी एक साल के अंदर देंगे। याद रखिए, धर्मांतरण रुक जाएगा, घुसपैठिए भाग जाएंगे, माओवाद खत्म हो जाएगा, नक्सलवाद खत्म हो जाएगा, जिहाद खत्म हो जाएगा, मजहबी उन्माद खत्म हो जाएगा। ये आप जो देखते रहते हैं, बीच बीच में बयानबाजी आती रहती है, गजवा हिंद की बयानबाजी होती है और पता नहीं क्या क्या पकता रहता होगा। देखते होंगे आप, कभी बॉम्बे में कोई मौलवी कुछ बोलता है या कभी गुजरात में कोई मौलाना कुछ बोलता है, कभी बंगाल में कोई मौलाना कुछ बोलता है। जिस दिन हमने कानून बना दिया, 100 परसेंट प्रॉपर्टी जब्त करेंगे, नागरिकता खत्म करेंगे, आजीवन कारावास फांसी देंगे और वो भी एक साल के अंदर। याद रखिए, जासूसी भी खत्म होगी, गद्दारी भी खत्म होगी, मजहबी उन्माद भी खत्म होगा, कट्टरवाद भी खत्म होगा, चरमपंथ भी खत्म होगा, अलगाववाद भी खत्म होगा।
सठे साठ्यम समाचरित, ये विदुर जी ने कहा था। भय बिन होय न प्रीत, ये भगवान श्री राम ने कहा था। हमने सारे काम किए, लेकिन सठे साठ्यम समाचरित सिद्धांत के अनुसार कानूनों को नहीं बनाया। हमने कभी जस्टिस विद इन ईयर, यानी एक साल के अंदर मुकदमे का फैसला हो, संसद में चर्चा ही नहीं किया, विधानसभा में चर्चा ही नहीं किया। हाईवे बना रहे हैं, एयरपोर्ट बना रहे हैं, शॉपिंग मॉल बना रहे हैं, हॉस्पिटल बना रहे हैं, स्कूल बना रहे हैं, सब बना रहे हैं जहां करोड़ों की लागत आती है, लेकिन कानून नहीं बना रहे जो मुफ्त में बन सकता है। जस्टिस विद इन ईयर कोई रॉकेट साइंस नहीं है, जस्टिस विद इन ईयर संभव है। एक साल के अंदर मुकदमों मुकदमों का फैसला हो सकता है और सभी मुकदमों का फैसला एक साल में हो सकता है। मैं गारंटी के साथ कहता हूं। केवल भारत में एक देश एक दंड संहिता लागू करना पड़ेगा। ये जो 50 घटिया कानूनों का मकड़ जाल है ना, ये 50 घटिया कानूनों का मकड़ जाल खत्म करना पड़ेगा और अमेरिका के फेडरल पिनल कोड की तरीके one nation one penal code, यानी घूसखोरी, जमाखोरी, मिलावटखोरी, कालाबाजारी, नशा तस्करी, मानव तस्करी, अलगाववाद, कट्टरवाद, जिहाद, मजहबी उन्माद, धर्मांतरण, घुसपैठ, सब के लिए एक किताब, एक कानून। ये देख लिया अमेरिका में फेडरल पिनल कोड ये चलता है, सब के लिए एक एक किताब रहेगी। फायदा ये होगा, पुलिस के लिए एफआईआर लिखना आसान होगा, जज के लिए धाराओं को देखना आसान होगा, वकील के लिए बहस करना आसान होगा, और जस्टिस बिना one nation one penal code के जस्टिस विधि नहीं लागू लागू नहीं हो सकता। जस्टिस विद इन ईयर लागू करने के लिए हमें one nation one police code लागू करना पड़ेगा। अठारह सौ इकहत्तर, अठारह सौ इकसठ के पुलिस एक्ट के कारण पुलिस सत्ता की गुलाम बनी हुई है। कानून चूंकि अंग्रेजों वाला है अठारह सौ इकसठ वाला, तो जो पुलिस पहले अंग्रेजों के इशारे पे नाचती थी, आज की डेट में वो सत्ता के इशारे पे नाचती है। पहले अंग्रेजों के इशारे पे गोली चला देती थी, अब सत्ता के इशारे पे गिरफ्तार कर लेती है। आपने देखा होगा कभी पत्रकार को गिरफ्तार गिरफ्तार कर लेते, कभी यूट्यूबर को गिरफ्तार कर लेते, जिसको मन चाहते उसको उठा के गिरफ्तार कर लेते। One nation one police code लागू करना पड़ेगा। जस्टिस विद इन ईयर लागू करने के लिए one nation one evidence code लागू करना पड़ेगा और नार्को पॉलीग्राफ ब्रेन मैपिंग के लिए कानून बनाना ही पड़ेगा। जब तक नार्को पॉलीग्राफ ब्रेन मैपिंग कानून नहीं बनेगा तब तक जस्टिस विद इन ईयर नहीं हो सकता, मुकदमों का जल्दी निस्तारण नहीं हो सकता। जस्टिस विद इन ईयर लागू करने के लिए one nation one administrative code लागू करना पड़ेगा। इसका मतलब सिटीजन चार्टर लागू करना पड़ेगा, एडमिनिस्ट्रेटिव चार्टर लागू करना पड़ेगा, जुडिशियल चार्टर लागू करना पड़ेगा, पुलिस चार्टर लागू करना पड़ेगा। पुलिस के लिए मैंडेटरी करना पड़ेगा कि आपको एक घंटे के अंदर एफआईआर करना है, एक महीने के अंदर जांच पूरा ही करना है। Police charter.
जुडिशियल चार्टर का मतलब जज के लिए कानून बना के मैंडेटरी करना पड़ेगा, आपको एक साल के अंदर मुकदमे का फैसला करना ही करना है। आप खुद खुद सोचिए ना, पाँच करोड़ मुकदमे district court, high court, supreme court में चल रहे हैं, यानी पाँच करोड़ परिवार टेंशन में है। पाँच करोड़ परिवार का मतलब एक परिवार में अगर पाँच आदमी मान के चलिए तो पच्चीस करोड़ भारतीय टेंशन में है। और पाँच करोड़ दूसरे मुकदमे चल रहे हैं जमीन वाले, वो कहाँ चल रहे हैं? चकबंदी अधिकारी के यहाँ, एसओसी के यहाँ, डीडीसी के यहाँ, एडीएम के यहाँ, तहसीलदार के यहाँ, एसडीएम के यहाँ और डीएम के यहाँ चल रहे हैं, चकबंदी कमिश्नर के यहाँ चल रहे हैं। उन पाँच करोड़ मुकदमों के कारण भी पाँच करोड़ परिवार टेंशन में है। तो पच्चीस करोड़, पच्चीस करोड़ लोग जो अपना जमीन का मुकदमा उसके, उससे टेंशन में है, और पच्चीस करोड़ लोग अपना बाकी जो कोर्ट में मुकदमा चल रहा है उससे टेंशन में। आप खुद सोचिए भारत की क्या स्थिति है। भा-, एक भारत श्रेष्ठ भारत बनाना है तो जस्टिस विद इन ईयर लागू ही करना पड़ेगा। भारत को विश्व गुरु बनाना है तो जस्टिस विद इन ईयर लागू करना पड़ेगा। घुसपैठियों को यहाँ से भगाना है तो जस्टिस विद इन ईयर लागू करना पड़ेगा। जातिवाद, भाषावाद, क्षेत्रवाद खत्म करना है तो भी जस्टिस विद इन ईयर लागू करना पड़ेगा। क्यों? क्योंकि ये जाति, भाषा, क्षेत्र का जहर घोलते कौन है? जिनको पार्षद का चुनाव लड़ना है, प्रधान का चुनाव लड़ना है, विधायक का चुनाव लड़ना है, सांसद का चुनाव लड़ना है, ये पॉलिटिशियन फैलाते हैं। जस्टिस विद इन ईयर हो जाए, नार्को पॉलीग्राफ ब्रेन मैपिंग कानून बन जाए, हंड्रेड परसेंट प्रॉपर्टी जब्त करें, नागरिकता खत्म करने, आजीवन कारावास, फांसी देने के लिए कानून बन जाए, तो ये शांत होकर बैठ जाएँगे, मैं गारंटी के साथ कहता हूँ। अभी ये बतौलेबाजी इसलिए करते हैं कि समाज को बांटते हैं और जी इलेक्शन जीत लेते हैं और उसके बाद पाँच करोड़ रुपए खर्च करके पचास करोड़ रुपए कमाते हैं। इस समय सबसे फायदेमंद धंधा पॉलिटिक्स है। पाँच करोड़ लगाओ, पचास करोड़ कमाओ। जस्टिस विद इन ईयर हो जाए, प्रॉपर्टी को आधार से लिंक कर दिया जाए, सौ रुपए से बड़ी नोट बंद कर दिया जाए, वन नेशन वन टैक्स लागू कर दिया जाए और one nation one judicial code लागू किया जाए, कालाधन बेनामी संपत्ति हंड्रेड परसेंट जब्त किया जाए, भ्रष्टाचारियों को आजीवन कारावास दिया जाए या फांसी दिया जाए, वो भी एक साल के अंदर। आप खुद सोचिए समाज में कितनी शांति आ जाएगी। कोई सड़क के किनारे अवैध निर्माण नहीं करेगा, कोई धर्मांतरण कराने की हिम्मत नहीं करेगा, भारत में कोई घुसपैठ करने की हिम्मत नहीं करेगा, माओवाद नक्सलवाद खत्म हो जाएगा। ये मौलवी मौलाना जो आए दिन गजवा हिंद का बयान देते रहते हैं, हिंदुओं को धमकाते रहते हैं, पंद्रह मिनट के लिए पुलिस हटा लो हिंदुस्तान से, हिंदुओं को खत्म कर दूँगा, ये सारे बयान खत्म कर दिए जाएँगे, केवल कानून बन, बना दिया जाए। हंड्रेड परसेंट प्रॉपर्टी जब्त करेंगे, नागरिकता खत्म करेंगे, आजीवन कारावास फांसी देंगे, वो भी एक साल के अंदर, जस्टिस विद इन ईयर।
यह असंभव नहीं है। मैं कहता हूं, मैं इसको इंप्लीमेंट कर सकता हूं एक साल के अंदर, मैं गारंटी के साथ कहता हूं। क्यों? क्योंकि 1700 हमारे पास लॉ कॉलेज है। लॉ कॉलेज को हम काम बांट देते हैं, लॉ कॉलेज अपना अपना कानून बनाएंगे। भारत में हजारों की संख्या में additional advocate general, former solicitor general, former attorney general, उनकी ओपिनियन ले लेते हैं। जितने रिटायर्ड जज हैं उनकी ओपिनियन ले लेते हैं, जितने रिटायर्ड आईएएस आईपीएस उनकी ओपिनियन ले लेते हैं। और कानून बदल देते, कानून बदलने की कोई लागत नहीं है। इसलिए मैं कह रहा हूं जस्टिस विद इन ईयर लागू करने में कोई लागत नहीं आएगी, लेकिन भारत की 50% समस्याएं खत्म हो जाएंगी। अब आप सोच रहे होंगे आप क्या करेंगे? आप फेसबुक पे 5000 फ्रेंड बना लीजिए और जो समस्या है उसका मूल कारण स्थायी समाधान लिखना शुरू करिए। जो इस तरीके के वीडियो हैं, सही वीडियो आपको लगते हैं, उनको अपने फेसबुक पे डालना शुरू कर दीजिए। देखिए तुरंत बदलाव आएगा। जय हिंद, जय भारत।